सब्सक्राइब कीजिए Navratan Rasoi चैनल को और बेल आइकन दबाइए अमेजिंग और डिलीशियस रेसिपीज़ को सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Reena Gupta Navratan Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी आज की रेसिपी बनाना। आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ बहुत ही टेस्टी और सुपर क्रंची MeduVada की रेसिपी। ये देखिए दोस्तों, तैयार है हमारा गर्मा गर्म MeduVada. देखिए ये कितना क्रिस्पी और क्रंची बना है, है ना बिल्कुल क्रिस्पी। आइए मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। MeduVada बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत सॉफ्ट बने हैं। देखिए बने हैं ना बिल्कुल सॉफ्ट। जनरली लोगों को MeduVada बनाना बहुत डिफ़िकल्ट लगता है, मगर आज से नहीं लगेगा, क्योंकि मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ 3 स्पेशल ट्रिक्स, जिसे देखने के बाद आपको MeduVada बनाना बहुत आसान लगने लगेगा। तो इसे जानने के लिए आप मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं MeduVada बनाना। सुपर क्रंची और Crispy MeduVada बनाने के लिए हम ले रहे हैं इस तरह की धुली हुई 1 कप उड़द की दाल। ये दाल आपको मार्केट में कहीं पर भी आसानी से मिल जाएगी। इसे धोने के लिए हम लेंगे सबसे पहले एक बाउल। बाउल में हम दाल को डाल देंगे और पानी डालकर 4 से 5 बार इस तरह से वॉश करेंगे। ये देखिए, इस तरह से गंदे पानी को हम दूसरे बाउल में निकाल देंगे। ये देखिए, अब हम अपनी दाल को 3 से 4 बार और धो लेंगे। दाल को धोते समय आपको जब लगे कि पानी हमारा साफ होने लगा है तो आप समझ लीजिए कि हमारी दाल धुलकर तैयार हो गई है। और अब हम इसमें पानी डालकर इसे ढककर 5 घंटे के लिए रेस्ट करने रख देते हैं। हमारी दाल को रेस्ट करते हुए 5 घंटे हो चुके हैं। तो आइए हम अपनी दाल को देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारी दाल भीग कर अच्छे से फूल गई है और नाखून लगाकर हम ऐसे देख लेंगे, हमारी दाल नाखून से ही टूट रही है। अब हम इसे इस तरह से एक बाउल लेंगे और छलनी में डालकर छान लेंगे। हम इसका पानी बहुत अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, वरना हमारी दाल पीसने के बाद पतली हो जाएगी। और अब हम इसको पीस लेंगे। ये देखिए, मैंने दाल को इस तरह से पीस लिया है। इसे पीसने में मैंने 2 से 3 चम्मच पानी का यूज़ किया है। इससे ज़्यादा पानी हमें इसमें नहीं डालना है, वरना दाल हमारी पतली हो जाएगी। और अगर दाल पतली हो जाएगी तो vada बनाने में भी हमें बहुत प्रॉब्लम होगी और ऑयल में जाते ही हमारा vada ऑयल को सोख कर लेगा। अब हम इस तरह का एक बड़ा बाउल लेंगे। दाल निकालने के लिए हमें इस तरह का बड़ा बाउल ही चाहिए और इसमें हम अपनी दाल निकाल लेंगे। और अब मैं बताने जा रही हूँ आपको ट्रिक नंबर 1।
दाल को हम क्लॉकवाइज ही फेंटेंगे और इसे हम हाथ से फेंटेंगे तब भी हमारी दाल काफ़ी फ्लफी होगी और बड़ा एकदम सॉफ्ट और क्रिस्पी बनेगा। दोस्तों, दाल को हमें क्लॉकवाइज ही फेंटना है और इसी तरह से इसे हमें फेंटते रहना है कम से कम 7 से 8 मिनट तक। वैसे तो इसका कोई फिक्स मेजरमेंट नहीं है, इसे फेंटने पर आपको खुद ही पता चल जाएगा कि हमारी दाल अच्छे से फिट गई है। फेंटते फेंटते ये काफ़ी फ्लफी हो जाएगी। और दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो तुरंत मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखने के लिए। तो देखिए हमारी दाल फिटकर तैयार हो गई है और इसको ये तैयार हो गई है ये जानने के लिए मैं आपको एक तरीका और बता देती हूँ। इस तरह से एक बाउल लीजिए, उसके अंदर थोड़ा पानी लीजिए और थोड़ी सी दाल हम इसमें डालकर देखेंगे। ये देखिए हमारी दाल ऊपर तैर रही है। इसका मतलब हमारी दाल बड़े के लिए बिल्कुल तैयार है। अब हम अपनी दाल को एक बाउल में निकाल लेंगे और इसमें डालेंगे हम 2 चॉप्ड की हुई हरी मिर्च और अब डालेंगे 2 चम्मच चॉप्ड किया हुआ करी पत्ता, 1 बड़ा चम्मच अदरक का पेस्ट, बारीक कटे हुए हरे धनिए, 2 बड़ी चम्मच कोकोनट लिया है मैंने, जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है, इसे डाल देंगे। 1 छोटा चम्मच नमक, और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 चुटकी हींग, आधा छोटा चम्मच जीरा, 2 बड़ी चम्मच चावल का पाउडर डालेंगे हम इसके अंदर। इससे हमारे बड़े बहुत ही ज़्यादा क्रंची और क्रिस्पी बनेंगे। इन सबको डालकर अच्छे से अपनी दाल में मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारी दाल बड़ा बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम अपने बड़ों को तलेंगे। मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। इस तरह की मशीन आपको मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएगी, इससे आप बड़े आराम से बना सकते हैं। लेकिन मैं जो तरीके आपको बताने जा रही हूँ उसमें आपको इस मशीन की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको 3 तरीके से बड़ा बनाना बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना पहला तरीका। इस तरह से हम अपने हाथों को पानी से भिगो लेंगे और थोड़ा सा दाल का पोर्शन नींबू के बराबर लेंगे। इस तरह से गोल एक लड्डू बना लेंगे। पानी लगाकर इसे अच्छे से सेट करके बीच में एक होल करेंगे। ये देखिए हमारा बड़ा बनकर तैयार है। अब इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे। कढ़ाई को हम मीडियम हाई पर रखेंगे। दोस्तों ये था हमारा फर्स्ट तरीका और अब मैं बताती हूँ आपको सेकंड तरीका। इस तरह से आप कोई भी एक कटोरी ले लीजिए, कोई भी एक मलमल का कपड़ा, रूमाल कुछ भी ले लीजिए, उसे इस तरह से इसको कवर कर लीजिए और अपने हाथों से थोड़ा पानी इस पर हम लगाएंगे।
ये देखिए, और इस तरह से हम थोड़ी सी दाल लेंगे, वही नींबू के बराबर, उसे अच्छे से इस पर रखेंगे। अपने गीले हाथों की मदद से अच्छे से इसको सेट करेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम इसे सेट कर देंगे और अपनी उंगली की मदद से इसके बीच में एक होल कर देंगे। ये देखिए, है ना बिल्कुल आसान तरीका। इस तरह से अपने दूसरे हाथ पर लेकर इसे भी हम ऑयल में डाल देते हैं। दोस्तों, अगर इस तरीके से भी आपका बड़ा ना बने तो मैं अब आपको बताने जा रही हूँ सबसे सिंपल और आसान तरीका। इस तरह से एक पॉलीथीन ले लीजिए, उस पर थोड़ा सा पानी लगाइए, थोड़ी सी दाल ले लीजिए नींबू के बराबर, और इस तरह से इसे पॉलीथीन पर रख लीजिए। अपने हाथ पर पानी लगा के इसे अच्छे से सेट कर लीजिए और इसके बीच में अपनी उंगली से एक होल कर दीजिए। ये देखिए, बन गया ना। बहुत आसान तरीका है। इस तरह से आप बहुत आसानी से बड़ा बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम इसे ऑयल में डाल देते हैं। है ना बिल्कुल आसान तरीका। इसी तरह से आपको जो तरीका इसमें से सबसे ज़्यादा इजी लगे दोस्तों, आप उस तरीके से अपने बड़े बनाकर तैयार कर लीजिए। अब आप कह ही नहीं सकते कि आपको बड़े बनाना नहीं आते। दोनों साइड से पलटकर इस तरह से हम इन्हें तल लेंगे। ये देखिए, हमारे बड़े तलकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। इस तरह से हम अपने बड़ों को पलटकर दोनों तरफ से तल लेंगे। 2 से 3 मिनट के लिए हमें इन्हें तलना है। ये देखिए, हमारे गर्मा गर्म बड़े बनकर बिल्कुल तैयार हैं और अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारे सारे बड़े बनकर तैयार हैं। ये देखिए कितने ज़्यादा टेस्टी बने हैं, कितने क्रंची बने हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ। बने हैं ना बिल्कुल टेस्टी और एकदम क्रंची। मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, अंदर से एकदम सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी। आप भी बनाइए ऐसे मज़ेदार बड़े और इसे सांभर और नारियल चटनी के साथ एंजॉय कीजिए। दोस्तों, उडुपी स्टाइल चटनी और साउथ इंडियन सांभर की रेसिपी मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाकर उन्हें देख सकते हैं। दोस्तों, जिस तरह से आप लोग मेरी रेसिपीज़ को पसंद कर रहे हैं और फॉलो कर रहे हैं उसके लिए thank you. आप में से बहुत से लोगों ने डोसे की रेसिपी के लिए मुझसे रिक्वेस्ट की है। मैं बहुत ही जल्दी आप लोगों के लिए डोसे की रेसिपी भी लेकर आऊँगी। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।
Please subscribe Navratan Rasoi on YouTube, like Navratan Rasoi on Facebook and follow Navratan Rasoi on Instagram and Twitter.